Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया की first nuclear missile tracking ship के बारे में, जिसका नाम है ध्रुव। इसको टेंथ ऑफ September को जो है लॉन्च किया जाएगा, मतलब आज से चार दिन बाद इसको जो है लॉन्च किया जाएगा। सिक्स ऑफ September है और इसको टेंथ ऑफ September को जो है यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। जब ये लॉन्च हो जाएगी तो उसके बाद इंडियन डिफेंस फोर्सेस की जो कैपेबिलिटी है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। हम इजीली satellite को भी यहाँ पे जो है मॉनिटर कर पाएंगे किसी और देश की। इसके अलावा जो है जो बैलिस्टिक मिसाइल यहाँ पे टेस्ट हो रही हैं, जो बैलिस्टिक मिसाइल हमारे तरफ आएंगी, जो दूसरे देश यहाँ पे टेस्ट भी कर रहे हैं, तो वो सब जो है हम यहाँ पे ट्रैक कर पाएंगे। और देखो ये जो न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग शिप है ना, अभी फ्रांस, यूएस, यूके, रशिया और चाइना, सिर्फ इन्हीं देशों के पास आपको देखने को मिलेगी। और अब यहाँ पे इंडिया भी ऐड हो जाएगा, मतलब भारत भी उन चुनिंदा देशों में आ जाएगा जिनके पास इस तरीके की शिप यहाँ पे देखने को मिलेगी और जिससे हम मिसाइल को जो है यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का है। India's first nuclear missile tracking ship Dhruv to be launched on tenth of September. So basically tenth of September को मतलब आज से चार दिन बाद एक दस हजार टन का जो शिप है जो न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल को ट्रैक करने में कैपेबल होगा, चाहे वो लॉन्ग रेंज की मिसाइल्स हो, चाहे वो शॉर्ट रेंज की मिसाइल हो, चाहे वो बैलिस्टिक मिसाइल हो, इन सबको हम यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रैकिंग शिप बहुत ही जल्द भारत की डिफेंस फोर्सेस में शामिल हो जाएगी। तो काफी कुछ हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, एमएम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियो लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। नाउ देखो, जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल, यहाँ पे एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि वो इंडिया की जो फर्स्ट satellite और ballistic missile tracking ship Dhruv है उसको यहाँ पे वो commission करेंगे, मतलब वो यहाँ पे इसको इनॉग्रेट करेंगे। और ये कहाँ से होगी, इसको इनॉग्रेट किया जाएगा Visakhapatnam से। तो टेंथ ऑफ September को जो है यहाँ पे इसको commission किया जाना है। इसको बिल्ड किसने किया है, तो Hindustan Shipyard लिमिटेड। ठीक है, Hindustan Shipyard लिमिटेड हमेशा न्यूज में रहता है। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि Hindustan Shipyard लिमिटेड का जो हेडक्वार्टर है वो आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा। और देखो, हिंदुस्तान शिपयार्ड ने तो इसको बनाया है, इसके साथ साथ DRDO जो हमारा Defence Research Development Organisation है, इसने भी यहाँ पे कोलेबरेट किया है। तो कोलेबरेशन में जो है इसको बनाया गया है। DRDO और Hindustan Shipyard लिमिटेड तो समझ में आता है कि हाँ इन्होंने इसको डेवलप किया है, लेकिन ये National Technical Research Organisation ये क्या है, जिसके बारे में हम थोड़ा जानते हैं। तो basically National Technical Research Organisation जो है ये एक टेक्निकल इंटेलिजेंस एजेंसी है जो National Security Adviser Prime Minister Office of India, so basically PMO जो ऑफिस है उनके अंडर में जो एनएसए है हमारे National Security Advisor Ajit Doval ji, उनके अंडर में ये एक इंटेलिजेंस एजेंसी यहाँ पे काम करती है, तो जिसे हम कहते हैं National Technical Research Organisation. और देखो इस ध्रुव के बारे में, मतलब इस मिसाइल ट्रैकिंग शिप के बारे में 2018 तक यहाँ पे रिवील्ड भी नहीं किया गया कि इसको जो है बनाया जा रहा है या नहीं बनाया जा रहा है। बहुत बाद में जो है इसकी डिटेल यहाँ पे आई है। और अभी भी मैं आपको बता दूं कि पूरी डिटेल्स जो है यहाँ पे नहीं बताई गई कि किस तरीके की जो है ये शिप है, ठीक है। सिर्फ ये है कि हाँ इसका जो है वेटेज इतना है, इसके अलावा जो है ये इस तरीके से इस तरीके से यहाँ पे जो है ये काम करेगी। तो इतनी चीज़ें जो है यहाँ पे बताई गई हैं, लेकिन ज़्यादा चीज़ें जो है अभी रिवील यहाँ पे नहीं की गई। तो INS Dhruv जो है इसकी कैपेबिलिटी होगी कि जो ocean beds हैं उनको यहाँ पे मैप कर सके, इसके अलावा रिसर्च कर सके, इसके अलावा जो है डिटेक्शन यहाँ पे कर सके। तो मान लो अगर कोई भी एनिमी सबमरीन यहाँ पे आता है तो उसको ईजिली जो है हम यहाँ पे डिटेक्ट कर सकते हैं कि किस देश का जो है सबमरीन है, किस देश का शिप है, तो इजीली जो है हम इसको यहाँ पे मैप कर सकते हैं ओशन में। ये जो न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग शिप है ये इंडियन नेवी जो पर्सनल है वो यहाँ पे इसको मैनेज करेंगे, ठीक है। इसमें जो स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड्स हैं वो इसको यहाँ पे करेगी और करीब 300 क्रू मेंबर जो हैं उसको ले जाने में ये सक्षम होगी। तो जो न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग शिप है उसमें करीब 300 क्रू मेंबर जो है यहाँ पे जा सकते हैं। अब अगर हम कुछ इसके स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसका जो वजन है वो करीब 10,000 टन का ये शिप है, ठीक है, जो ये प्रोजेक्ट में बताया गया है। इसके अलावा ये जो है जो एंटी ballistic मिसाइल जो कैपेबिलिटी है, ठीक है, उसका ये फ्यूचर है किस तरीके से है। देखो सिंपली मान लो कल को पाकिस्तान या चाइना हम पे कोई मिसाइल यहाँ पे लॉन्च कर देता है, ठीक है, तो हमको तो पता नहीं होगा कि वो न्यूक्लियर मिसाइल है या नॉर्मल मिसाइल है। तो उसको जो है हम इजीली इसके थ्रू यहाँ पे डिटेक्ट कर सकते हैं कि कौन सी मिसाइल जो है यहाँ पे लॉन्च की गई है। तो हम इजीली जो है एनिमी मिसाइल्स को यहाँ पे टारगेट कर सकते हैं। एक तरीके का ये अर्ली वार्निंग सिस्टम है जिससे अगर हमारे ऊपर कोई मिसाइल यहाँ पे फायर कर रहा है, अगर कोई हमारी सिटीज़ को यहाँ पे टारगेट करता है या हमारे कोई मिलिट्री स्टेब्लिशमेंट है उनको यहाँ पे टारगेट करता है, तो इजीली हम जो है इन सब थ्रेट को यहाँ पे इजीली काउंटर कर सकते हैं। और देखो आज के समय इंडो पैसिफिक रीजन में ना आपको सबसे ज़्यादा जो रोल है आपको चाइना का देखने को मिलेगा, ठीक है। इंडो पैसिफिक रीजन की अगर हम बात करें तो उसमें चाइना का जो डोमिनेंस है वो आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा और उसको काउंटर करने के लिए हमको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिसाइल ट्रैकिंग शिप की ज़रूरत थी। वो अब कैपेबिलिटी भारत के पास मौजूद है। टेंथ ऑफ September को भारत जो है इसको commission कर देगा इंडियन नेवी में। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो अब जो है वॉर लड़े जाते हैं वो ड्रोन्स के थ्रू यहाँ पे लड़े जाते हैं, मतलब ड्रोन से यहाँ पे सर्वेलेंस किया जा रहा है, ड्रोन से यहाँ पे अटैक किया जाता है। हाल ही में आज से कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि back to back Jammu Kashmir में दो अटैक हमको देखने को मिले थे जो मिलिट्री स्टेब्लिशमेंट में यहाँ पे हुए थे और वो ड्रोन से किया गया था। तो अब अगर आप देखोगे तो ड्रोन अटैक जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे हो रहे हैं, तो इससे प्रॉपर तरीके से जो है हम यहाँ पे सर्वेलेंस कर सकते हैं। और देखो अगर मैं मैप में आपको बताऊं तो हमारा भारत यह है और यहाँ पे आपको मिलेगा चाइना और यह है पाकिस्तान। अब यहाँ से भी मिसाइल्स फायर हो सकती हैं और यहाँ से भी मिसाइल्स फायर हो सकती हैं। तो बेसिकली कौन सी मिसाइल किस तरफ आ रही है, किस देश की वो मिसाइल है, किस तरीके की वो मिसाइल है, उसको काउंटर करने के लिए हमको जो है हम अरेबियन सी में या ये बे ऑफ बंगाल की तरफ जो है हम ध्रुव को जो है डिप्लॉय करके रखेंगे, जिससे हम इजीली जो है यहाँ पे चाइना या पाकिस्तान या किसी भी देश की भी मिसाइल हो या शिप हो, उसको जो है हम यहाँ पे इजीली काउंटर कर सकते हैं। नाउ अब INS Dhruv यहाँ पे वर्क कैसे करेगा? देखो, पहली बात तो इसको इक्विप्ड किया गया है DRDO की एक्टिव स्कैन एरे रडार से, जिसे हम AESA कहते हैं, ठीक है, जिसमें एबिलिटी है कि वो वेरियस स्पेक्ट्रम को जो है यहाँ पे स्कैन कर ले। इसके अलावा स्पाई satellite को यहाँ पे मॉनिटर कर ले, ठीक है। इसके अलावा जो मिसाइल टेस्ट होते हैं पूरे रीजन में, मान लो अगर कोई चाइना कोई मिसाइल टेस्ट कर रहा है, पाकिस्तान कोई मिसाइल टेस्ट कर रहा है, तो इजीली हम जो है यहाँ बैठे-बैठे पता कर सकते हैं, भारत में बैठे-बैठे, कि कौन सी जो है पाकिस्तान ने मिसाइल टेस्ट करी है, कौन सी मिसाइल जो है चाइना यहाँ पे टेस्ट कर रहा है। इसके अलावा हम जो इनके स्पाई सैटेलाइट्स हैं उनको भी यहाँ पे मॉनिटर कर सकते हैं। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप भारत सरकार का, जिससे हमारी जो मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाएंगी, हम प्रॉपर तरीके से यहाँ पे सर्वेलेंस कर पाएंगे। कोई भी देश का satellite है, कोई भी देश का जो मिसाइल है, अगर वो हमारी सिटीज़ की तरफ ये वो टारगेट करते हैं तो इजीली हम जो है यहाँ पे उनको काउंटर कर सकते हैं। जब ये शिप यहाँ पे लॉन्च हो जाएगी तो उस समय देखेंगे क्या इसके स्पेसिफिकेशंस हैं, जो यहाँ पे न्यूज़ आएगी उस पर जो हम डिटेल वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो इसी के साथ ये था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।